तो good morning all of you. Flow एक बार डिस्कस कर लेते हैं जो मैंने लास्ट क्लास में भी डिस्कस किया था, ठीक है। तो जैसे अभी मैंने आपको रिकॉर्डेड में देखने बोला है चैप्टर 12 टू 14, काफी लेंदी वीडियोस है इसके, क्योंकि मैंने बहुत डेप्थ में कराया है और मैंने एस पी सिक्स के भी बहुत सारे कंटेंट इसमें कराए हैं, ठीक है। So 12 to 14 deals with derivatives, ठीक है। जैसा कि हम लोग सबको पता है, there is option Greeks, binomial model and normal options and futures का प्राइसिंग एंड ऑल, ठीक है। तो ये वाला आपको रेगुलरली एक से दो वीडियो करके करना है, ठीक है ना। एंड जैसे ही आपका पेपर एक खत्म होता है, पेपर बी का उसका चालू कर दीजिएगा, ठीक है। अब जैसे कल हमने ई एम एच पढ़ा, तो ई एम एच में I don't think so paper B में कंटेंट होगा उतना। तो क्या है, अभी Excel बेसिक्स अगर जिसका हो गया ठीक है, अगर Excel बेसिक्स नहीं हुआ है तो Excel बेसिक्स मतलब आ, करके फिर आप चैप्टर वाइज में मूव कीजिएगा, ठीक है। क्लास का timing I have already discussed, Saturday and Sunday compulsory हम लोग करेंगे 11 बजे, ठीक है ना। और वीकडे में हम लोग का सुबह साढ़े सात बजे हम लोग क्लास करेंगे। अगर आप लोग कंसिस्टेंट रहेंगे तो इससे क्या होगा कि हम लोग जून एंड तक पूरा सिलेबस खत्म कर सकते हैं, ठीक है ना। अगर आप लोग कंसिस्टेंट रहेंगे तो हम लोग जून एंड तक खत्म कर सकते हैं। टोटल में हम लोग नौ टॉपिक्स में बांटे हैं CM2 को, ठीक है। अभी हम लोग जो कर रहे हैं set of chapters one to four, जिसको बेसिक चैप्टर्स बोलते हैं, set of chapters one to four, इसमें मेरे को लगभग लगभग समझ लो <clears throat> सात, छह से सात क्लास लगेगा, ठीक है ना। सात क्लास समझ के चलो, ठीक है, मतलब दो हफ्ता। आज हम लोग खड़े हैं तुम्हारा नाइन्थ में, so basically you can expect कि भाई मैं आपको सोलह सत्रह तारीख तक मतलब पूरा ये वाला करवा दूं। एंड आप लोग का भी टारगेट यही होना चाहिए कि इस महीने के पंद्रह तारीख तक मेरा चैप्टर्स ट्वेल्व टू फोर्टीन खत्म हो जाए। इस महीने के पंद्रह तारीख तक अगर मेरा चैप्टर्स ट्वेल्व टू फोर्टीन वहां, तो उसका बुकलेट बनाना चालू करेंगे। और इसमें भी हम लोग जैसे जैसे चैप्टर्स करते जाएंगे वैसे वैसे इसका रिवीजन नोट से कंपाइलर से सम्स बनाते चलेंगे, ठीक है। तो ये प्लान है। अब देखो जैसे नौ बुकलेट है, ठीक है ना, तो हम लोग का टारगेट बहुत सिंपल है कि इस महीना हम लोग को पांच टॉपिक करना है या फिर चार टॉपिक करना है, और अगला महीना हम लोग को बचा हुआ पांच टॉपिक करना है, ठीक है। बहुत सिंपल स्ट्रेटेजी है और बहुत इजी स्ट्रेटेजी है, बट तुम लोग को थोड़ा घर पे मेहनत करके कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा। दिन में अगर तीन घंटा भी दिया तो भी दो महीने का सिलेबस, ये बात याद रखना, ठीक है। एंड तब तक हम लोग का जुलाई में देखो फिर रिजल्ट आ जाएगा, और जो लोग भी कॉलेज स्टूडेंट्स है वो लोग का कॉलेज भी चालू हो जाएगा, ठीक है। तो रिजल्ट पे हम लोग एक्ट कर पाएंगे। रिजल्ट पे एक्ट करने का मतलब क्या, अभी कोई भी पेपर दिया है, मान लो वो निकलता है नहीं निकलता है, तो क्या CM2 की तरफ से बर्डन नहीं लगेगा कि भाई मेरा CM2 एटलीस्ट एकदम पूरा प्रॉपरली अगर मेरा क्लियर हो जाएगा तो मेरे को बाकी चीजों के बारे में नहीं सोचना, जो भी पेपर दिया अगर वो नहीं हुआ तो मैं इसके साथ मिक्स करके दे सकता हूँ, ठीक है ना। एंड ट्रस्ट मी, बहुत ही इजी वे में हम CM2 कराते हैं, तो उसमें तुम लोग को कॉन्सेप्चुअली वाइज उतना ज्यादा प्रॉब्लम भी नहीं होगा, ठीक है। सो आज का जो टॉपिक है वो है utility theory, ठीक है। पहले सुनते रहना, उसके बाद देखो चैप्टर में जो दिया है वो तो तुम लोग रीड कर सकते हो, ठीक है। मेन इसका क्रक्स समझना, हम लोग जब इकोनॉमिक्स में पढ़ते हैं utility is the satisfaction derived, तो वहां पर हम लोग बात कर रहे थे बेसिकली नॉन इकोनॉमिकल चीज का। फॉर एग्जाम्पल तुम एक आ, पानी का ग्लास पिया, बाहर से आया धूप में तो पानी का ग्लास पिया तो तुमको बहुत अच्छा लगा, फिर तुम एक और पिया, तो शुरू शुरू में क्या होगा, तुम जब पहला पिएगा तो तुमको बहुत ज्यादा सेटिस्फेक्शन लगेगा, तुम दूसरा पिएगा तो तुमको हल्का कम, तीसरा पिएगा तो उससे थोड़ा और कम, राइट। तो ये था पानी का ग्लास, या फिर मान लो कोई भी चीज से, जैसे फॉर एग्जाम्पल हम तुमको बताते हैं, अब जैसे मान लो तुम अपना प्लान बनाया कि डेली सुबह उठ के मेरे को हेल्दी ब्रेकफास्ट करना है, तो तुम डेली सुबह उठ के कॉर्नफ्लेक्स खा रहे हैं। तुम बहुत टाइम बाद, मतलब साल दो साल बाद, बचपन में खाया होगा कॉर्नफ्लेक्स चोकोस वगैरह, तुम सोचा कि भाई अब हमको डेली चोकोस खाना है, तो तुम पहला दिन खाएगा तुमको तुम्हारा बचपन का याद आएगा एकदम पूरा, बहुत अच्छा लगेगा तुमको, हम लोग डेली खाएंगे। तुम दूसरा दिन खाएगा तो भी तुमको अच्छा लगेगा, बट तुम देखेगा जब तुम महीना में कंसिस्टेंटली मतलब उस चीज को जब तुम करेगा तो तुमको लगेगा नहीं यार आज मन उब गया एकदम पूरा। तो इसको हम लोग क्या बोलते थे, डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी। मतलब डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी क्या बोलता है कि भाई अगर मान लो तुम धीरे धीरे करके सेम प्रोडक्ट को कंज्यूम कर रहे हैं, तो जो फर्स्ट प्रोडक्ट कंज्यूम करने से तुमको जो सेटिस्फैक्शन मिला था, सेकंड में थोड़ा, थर्ड में उससे थोड़ा और कम, and so on. This is what we mean, ठीक है। अब ये चैप्टर का हमारा मेन टारगेट क्या है, हम लोग वहां पर पानी का ग्लास, खाना पीना ये सब नहीं करने वाले, ठीक है। हम लोग को wealth के हिसाब से देखना है, तो wealth के हिसाब से सोचो, जैसे हम बहुत गरीब, बहुत बहुत गरीब था, ठीक है, मतलब तो तुम ये समझो उस समय जब पहला स्टूडेंट आया मेरे पास में बोला कि सर हमको आपसे पढ़ना है, CT1 पढ़ना है, ठीक है, तो उसका जो पैसा से मैंने सेटिस्फेक्शन डिराइव किया, आज मान लो अगर CM2 में कोई स्टूडेंट आता है मेरे को बोलता है तो I am very normal, मैं ठीक है, ठीक है ना। तो investors का कैरेक्टरिस्टिक्स पहले समझो। Investors का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या बोलता है, investors are normally risk averse. अगर मान लो एग्जाम में कुछ नहीं बोलता है तो investors are normally risk averse. तीन टाइप का कैटेगरी होता है, हाँ हम बता रहे हम बता रहे तीन टाइप का कैटेगरी होता है। एक होता है तुम्हारा रिस्क एवर्स, ठीक है, एक होता है तुम्हारा न्यूट्रल, एक होता है तुम्हारा न्यूट्रल, और एक होता है तुम्हारा रिस्क टेकिंग, ठीक है ना। तो basically risk averse, risk neutral and risk taking, ठीक है। तो इस चीज को समझना है तीनों का मतलब क्या है। तो पहले जब हम बोलते हैं रिस्क एवर्स, रिस्क एवर्स मतलब नॉर्मल रैशनल ह्यूमन बीइंग। तो रैशनल ह्यूमन बीइंग क्या सोचता है, नहीं यार मैंने अपने लाइफ में बहुत मेहनत करके पैसा कमाया, मेरा पैसा फ्री का नहीं है, ठीक है ना। तो मैं जो भी लाइफ में अपने बेट्स लूंगा बहुत ही कैलकुलेटेड बेट्स लूंगा, ठीक है ना, एंड मैं हर तरीके से अपने आप को हेज करूंगा। आज मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल लेके देता हूं, ठीक है। आज Actuaries लोग बोल सकते हैं कि फाइनेंस फाइनेंस का भी कोर्स है, डेटा एनालिटिक्स भी है, बट इसका जो रूट्स है वो रूट्स आपको पेंशन और इंश्योरेंस में मिलेगा, ठीक है ना। और लास्ट क्लास जैसा कि मैंने आपको बताया था कि लास्ट क्लास हमेशा सेलर इज द विनर, ठीक है। तो अब आप एक चीज समझिए, आज मैं रिस्क एवर्स हूं, हमारे सारे सबके फैमिलीज रिस्क एवर्स है। क्यों? क्योंकि हमने सबने एक अपना टर्म इंश्योरेंस लिया है, राइट। हमने सबने अपना, हमको तो ऑलरेडी पता है, हमको सामने सामने दिख रहा है कि भाई आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल जो कंपनी है या फिर मान लो एचडीएफसी लाइफ जो कंपनी है, वो तो प्रॉफिट्स रिपोर्ट कर रहा है। आज मान लो क्या हो रहा है, हम लोग जो प्रीमियम पे कर रहे हैं पंद्रह हजार रुपया का, हम लोग अकेले तो नहीं है प्रीमियम पे करने वाले, ऐसे करोड़ों लोग हैं जो लोग प्रीमियम पे कर रहे हैं। अल्टीमेटली इंश्योरेंस कंपनी उन सबका एक पूल बना रहा है, अपना कॉस्ट जो एक्सपेक्टेड पे आउट होगा, जो खर्चा है सब में, जैसे मान लो एक्सपेक्टेड पे आउट आ रहा है उसका पांच सौ करोड़, ठीक है ना, उसका खर्चा आएगा सौ करोड़, टोटल छह सौ करोड़ आएगा, उसमें वो अपना बीस परसेंट का प्रॉफिट मार्जिन जोड़ के सात सौ बीस रुपया के हिसाब से डिवाइड करके प्रीमियम निकालेगा। चीज समझो, सात सौ बीस करोड़ उसका टोटल रेवेन्यू होना चाहिए, उसको वो number of policy holders expected में डिवाइड करके अप्रोक्सीमेट प्रीमियम निकाल के हम लोग को चार्ज करता है। अब इंश्योरेंस कंपनी का मान लो अगर एक्सपीरियंस खराब हुआ तो उसको लॉस होगा, अगर उसका एक्सपीरियंस अच्छा हुआ तो उसको प्रॉफिट होगा, राइट। तो ये बात तो हम लोग सबको पता ही है, बट फिर भी हम लोग इंश्योरेंस पॉलिसी ले रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग रिस्क एवर्स है। अगर हमको कुछ हो गया तो मेरे डिपेंडेंट्स को कौन देखेगा, अगर मेरा हेल्थ खराब हो गया तो हॉस्पिटल का बिल कौन पेमेंट करेगा, अगर मेरा आईफोन गिर के टूट गया तो उसका कौन देखेगा, अगर मान लो लास्ट मोमेंट हम अपना flight ticket, movie ticket cancel करते हैं तो उसका भरपाई कौन करेगा, ठीक है ना। तो ये सब चीज में सारा इंश्योरेंस में हमेशा seller is the winner, buyer is the loser, buyer is the loser. आज एक बात सोचो, कोई अनफोर्सीन सर्कमस्टेंस अगर हो जाता है तो इंसान साठ साल के पहले मर जाता है, बट नॉर्मल केसेस में हम लोग क्या देखते हैं, साठ साल के ऊपर, बट फिर भी हम लोग अपना कवर लेते हैं, फिर भी हम लोग अपना साठ साल, साठ साल तक का मान लो सत्तर साल तक का एटी फाइव कवर लेते हैं। आज हमको ये भी पता है कि भाई अगर मान लो एट्टी इयर्स, आज अभी हम छब्बीस साल का है, छब्बीस साल मान लो पचास साल बाद जब हम सेवेंटी सिक्स का होगा तो उस समय एक करोड़ का वैल्यू क्या रहेगा, ऑलमोस्ट कुछ नहीं रहेगा उसका वैल्यू। तो मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे टान के देख लो ना, आज मान लो तुमको पचास साल बाद एक करोड़ मिलेगा तो मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे टान के देख लो कि बारह परसेंट मतलब वन पॉइंट वन टू एक, एक one point one two to the power minus one to the power fifty, मतलब one point one two to the power minus fifty करके देख लो, प्रेजेंट वैल्यू तो कुछ भी नहीं आ रहा है, तुम्हारा मे बी दो तीन महीने का सैलरी आएगा वो तो, समझ गया ना। बट फिर भी हम लोग रिस्क एवर्स से बोल के, अच्छा और एक चीज हम लास्ट क्लास एग्जांपल लिए थे वो ये था <clears throat> लॉटरी का। तो आज जैसे मान लो लॉटरी में देखिएगा कौन एंटर करेगा, ये भी नहीं एंटर करेगा, ये भी नहीं एंटर करेगा, खाली ये एंटर करेगा। क्यों? क्योंकि देखो एक चीज समझो, फेयर गैम्बल क्या होता है पहले ये समझ लेना। फेयर गैम्बल क्या बोलते हैं, हम पांच लाख घुसाया बिजनेस में, आया तो दस लाख, गया तो जीरो, दोनों का प्रोबेबिलिटी फिफ्टी फिफ्टी। हम पांच लाख लगाया, ठीक है ना, हम हम कसिनो में गया, हम पांच लाख लगाया, आया तो दस लाख, गया तो जीरो, इसको बोलते हैं फेयर गैम्बल। और दोनों का होने का नहीं होने का दोनों का प्रोबेबिलिटी फिफ्टी फिफ्टी है, ठीक है, इसको बोलते हैं फेयर गैम्बल। तो अगर ये फेयर गैम्बल है ठीक है, अगर ये फेयर गैम्बल है तो एक रिस्क एवर्स कभी भी फेयर गैम्बल में एंटर नहीं करेगा। क्यों? उसके लिए जो नेट नेट जो गेन है, नेट नेट जो गेन है वो पॉजिटिव होना चाहिए। उसके लिए जो नेट नेट जो गेन है वो पॉजिटिव होना चाहिए। अब जैसे समझो, अब रिस्क एवर्स का भी तो लेवल होता है ना, रिस्क एवर्जन का भी तो, कोई बहुत ज्यादा फट्टू, कोई कम फट्टू। तो अगर कोई बहुत ज्यादा फट्टू है तो वो कैसा टाइप का बेट में एंटर करना चाहेगा? लगाया तो पांच हजार, लगाया पांच हजार, आया तो एक लाख, गया तो जीरो, बट आने का प्रोबेबिलिटी अच्छा खासा होना चाहिए। मैंने इसको नेट नेट ये चीज समझता है कि भाई जाने को मेरे पास बहुत कुछ नहीं है, समझा? तो रिस्क एवर्जन का जो लेवल है, आज जैसे फॉर एग्जांपल बताते हैं, इंश्योरेंस प्रीमियम है, ठीक है, तुम देखा कि भाई एक करोड़ का टर्म इंश्योरेंस का जो इंश्योरेंस प्रीमियम आ रहा है वो आ रहा है बारह हजार, ठीक है। अब कोई एक रिस्क एवर्स आदमी होगा जो बोलेगा ना ना ये तो बहुत महंगा है, कोई एक बोलेगा कि नहीं ठीक है। तो जो महंगा बोल रहा है मतलब उसका रिस्क एवर्जन लेवल कम है। सोचो पहले, माने वो कम फट्टू है ना, चीज समझो, जो सुनो तो समझो, जैसे मान लो बारह हजार का तुम्हारा प्रीमियम है, ठीक है, अब कोई एक रेडी हो रहा है उसको एक्सेप्ट करने के लिए, तो जो एक्सेप्ट कर रहा है वो ज्यादा फट्टू, जो एक्सेप्ट नहीं कर रहा है वो कम फट्टू, ठीक है ना। तो हम क्या बोले, हम बोल रहे जो एक्सेप्ट कर रहे हैं वो क्या बोल रहे हैं, रिस्क एवर्स मतलब क्या, हट रिस्क यहां से हट, रिस्क एवर्जन मतलब क्या बोले, हटो रिस्क दूर हटो। रिस्क टेकिंग क्या बोलते हैं, आजा रिस्क आजा आजा। तो रिस्क एवर्जन, रिस्क एवर्जन माने रिस्क को दूर हटाओ, रिस्क एवर्जन मतलब रिस्क को दूर हटाओ। तो रिस्क को दूर हटाओ कौन बोलेगा, जो फट्टू ज्यादा है, ठीक है ना। तो यही चीज समझना पड़ेगा। और एक रिस्क न्यूट्रल होता है, रिस्क न्यूट्रल मतलब, रिस्क न्यूट्रल मतलब ठीक है, अगर मान लो रिस्क न्यूट्रल मतलब वो बहुत ज्यादा, वो बहुत ज्यादा, अ, रिस्क एवर्स भी नहीं है और वो बहुत ज्यादा रिस्क टेकिंग भी नहीं है, रिस्क न्यूट्रल, ठीक है ना, ठीक है। तो अब हम लोग को ये चीज समझना पड़ेगा कि तुम लोग जो रियल लाइफ में सारा जितना भी सब चीज देखते हो, जो भी बेचता है, तो वो खरीद जो भी प्राइस, यस नलिन,
सर अगर फिर रिस्क न्यूट्रल में अगर हम लोग जो फिफ्टी फिफ्टी वाला एग्जांपल दिए उसको हम लोग कंसिडर कर सकते हैं।
मैं सारा चीज समझा, मैं सब पे, मैं सब पे आऊंगा, मैं सब पे आऊंगा, ठीक है, मैं सारा चीज पे धीरे धीरे आऊंगा। पहले तुम लोग एक ब्रीफ आउटलाइन समझो कि रिस्क एवर्स, टेकिंग और न्यूट्रल होता क्या है, ठीक है। तो हम क्या बोले, अगर गैम्बल फेयर है, अगर गैम्बल फेयर है मतलब गया तो पांच लाख, आया तो पांच लाख, दोनों का प्रोबेबिलिटी फिफ्टी फिफ्टी, ठीक है। तो रिस्क एवर्स तो उसको एक्सेप्ट करेगा ही नहीं, रिस्क टेकिंग बोलेगा हाँ भाई ठीक है। रिस्क टेकिंग ऐसा भी कर सकता है जिसमें उसको नेट नेट नुकसान हो रहा हो, गया तो पांच लाख, आया तो ढाई लाख, कोई बहुत ज्यादा जिगरा वाला आदमी है तो वो ये वाला गैम्बल भी एक्सेप्ट करने को रेडी हो जाएगा, समझा? हाँ अच्छा, अब यहां पर इस चैप्टर में अगर मान लो मैं दो लेवल ऑफ रिस्क एवर्जन लेता हूं, ठीक है, मैं लिखता हूं यहां पर कम फट्टू, ठीक है ना, ज्यादा फट्टू। अब ये चीज समझ गया ना, मतलब ये चैप्टर का पूरा ग्रिप आ जाएगा। तो एक हो गया कम फट्टू, एक हो गया ज्यादा फट्टू। तो हम बोले इंश्योरेंस प्रीमियम में अगर मान लो बारह हजार है, बारह हजार का इंश्योरेंस प्रीमियम है, ठीक है ना, ये रेडी हो गया, ये रेडी नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि ज्यादा फट्टू क्या बोल रहा है, ज्यादा फट्टू मतलब ज्यादा रिस्क एवर्स, ज्यादा रिस्क एवर्स क्या बोलेगा, वो बहुत जोर से चिल्लाएगा, हटो रिस्क, हटो हटो हटो। तो हटो रिस्क मतलब क्या, वो इंश्योरेंस प्रीमियम देके बाय करने के लिए रेडी है ना इंश्योरेंस पॉलिसी, बट जो कम फट्टू है वो बोलेगा नहीं ठीक है, I will manage, I will manage this risk, I will manage this risk, I will manage this risk, I will manage. तो रिस्क एवर्जन, रिस्क एवर्जन का जो इंटेंसिटी है, रिस्क एवर्जन का जो इंटेंसिटी है वो इसमें ज्यादा होगा और इसमें कम होगा। माने ये हौले हौले बोलेगा हटो रिस्क, हटो रिस्क, और ये तो बहुत जोर से चिल्लाएगा, बोला हटो हटो हटो, ठीक है ना। तो ये चीज risk aversion is the main thing to understand. आज जैसे मान लो कोई भी चीज है, ठीक है ना, तुम देखेगा तुम लोग जैसे पेरेंट्स अपने, ठीक है, अपने पेरेंट्स से बहुत बार पेरेंट्स हमको कोई काम करने के लिए बोलते हैं, तो नॉर्मली क्या होता है, एक एजेंट होता है, ठीक है, नॉर्मली एक एजेंट होता है, तो हम लोग को उतना मेहनत नहीं करना होता है, तो हम लोग क्या बोलते हैं, यार पापा देखिए ये एजेंट है, ये सारा काम करवा देगा, बोला ये इतना रुपया चार्ज लेगा, ठीक है ना। हम लोगों को क्या लगता है काम एकदम सही से हो जाए, राइट। बट ये चीज सोचो पापा क्या बोलते हैं, नहीं तुम लोग खुद से करो, सीखो, जाओ, दौड़ो, भागो। तुमको मन में डर है ना, तुमको मन में डर है काम में कुछ उल्टा पुल्टा हो गया तो हम लात खाएंगे, समझ गया। पापा का जो रिस्क एवर्जन लेवल है वो कम है, हम लोग का जो रिस्क एवर्जन लेवल है वो ज्यादा है। अब एजेंट का जो दाम है, एजेंट का जो दाम है, मान लो कोई बोलता पांच हजार, तो पापा बोलेंगे उसको फोन में हजार रुपए में करना है, हजार रुपए में करना है। अगर अगला बोला नहीं, क्योंकि पापा के लिए करेक्ट प्राइस, पापा उतना ही रिस्क को हटाने के लिए, रिस्क को हटाने के लिए he is ready to pay only one thousand. But हम लोग को अगर मान लो वो पांच हजार भी बोलता है, हम लोग बोलते हैं हाँ ले लीजिए ले लीजिए।
समझा नहीं क्या? ठीक है, तो यही चीज समझना पड़ेगा। अच्छा, ये जो, ये जो रिस्क टेकिंग कैपेसिटी है, ये जो रिस्क टेकिंग कैपेसिटी है, ये इंसान में कैसे आता है? Wealth लेवल से। हम लोग को जितना भी utility theory में पढ़ना है सब wealth लेवल के हिसाब से पढ़ना है। जितना भी सारा चीज हम लोग को पढ़ना है सारा चीज wealth लेवल के हिसाब से पढ़ना है, ठीक है ना। तो wealth level, wealth level, wealth level, ठीक है। तो मैंने जो अपना स्टूडेंट वाला जो एग्जांपल लिया, उससे पहले समझना कि मैं बोलता हूं मेरा करियर में मैंने ढाई हजार बच्चा के करीब पढ़ा दिया, ठीक है। तो जो पहला बच्चा से जो मेरे को सेटिस्फेक्शन मिला होगा, अब आज भी जैसे एक्चुअल में मेरा कैसे आज भी मेरे को अच्छा लगता है, बट द पॉइंट इज पहले स्टूडेंट ने जो मेरे को फीस दिया था छह हजार रुपया, ठीक है, आज अगर कोई मेरे को छह हजार रुपया फीस देगा तो मेरे लिए सेम लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन नहीं होगा, ठीक है। अब इसमें भी बहुत सारा कैटेगरी है, देखो समझो चीज को, पहले पूरा बैकग्राउंड ले लो। इंसान के पास जैसे जैसे पैसा बढ़ता है, ठीक है ना, इंसान के पास जैसे जैसे पैसा बढ़ता है वैसे वैसे उसका रिस्क टेकिंग एबिलिटी बढ़ता है नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस में, तो रिस्क एवर्जन कम होगा। रिस्क एवर्जन मतलब रिस्क हटाओ, रिस्क हटाओ वाला नेचर कम होना चाहिए। नॉर्मल केसेस में क्या होना चाहिए, wealth लेवल बढ़ा, रिस्क टेकिंग एबिलिटी बढ़ा, तो रिस्क एवर्जन कम होना चाहिए, समझा। बट एक होता है कंजड़ा लोग, कंजड़ा लोग क्या बोलता है, भाई मेरे पास पांच करोड़ है, this is all I have. अब वो लोग एक एक कदम फूक फूक के रखेगा, बोले नहीं, वो लोग और ज्यादा रिस्क एवर्स हो जाते हैं। They try to keep the fund that they are having as it is intact. तो यही तो, यही तो बिहेवियरल बायस है जो हम लोग को अगला चैप्टर में पढ़ना है कि ऐसा क्यों हर आदमी, दो आदमी एक साथ स्टार्ट किया, आ, दो आदमी एकदम सब कुछ सेम सेम किया, दोनों का wealth लेवल एकदम सेम है, बट एक जन आज रिस्क लेने के लिए रेडी और एक जन बोलता है नहीं यार हमको तो प्रिजर्व करके रखना है। तो वो यही तो बिहेवियरल बायस है कि हर इंसान सेम नहीं होता है, ठीक है ना, ये सब चीज समझना पड़ेगा। अच्छा, wealth जैसे मान लो हम बोलते हैं यहां पर ना यूटिलिटी का एक हम लोग को फंक्शन देगा, ठीक है, और ये जो यूटिलिटी का जो फंक्शन देगा ये बेसिकली तुम ऐसे समझो कि हम लोग को जो भी यूटिलिटी का फंक्शन देगा वो हम लोग का रिस्क कैरेक्टरिस्टिक्स पे डिपेंडेंट होगा। हम लोग को यहाँ पर यूटिलिटी का एक फंक्शन देगा जो हम लोग का रिस्क कैरेक्टरिस्टिक्स पे डिपेंडेंट होगा। जैसे मान लो अगर हम रिस्क सीकिंग है तो मेरा, अगर हम रिस्क सीकिंग है तो मेरा जो ग्राफ बनेगा वो अलग बनेगा, अगर हम रिस्क एवर्स है तो मेरा जो ग्राफ बनेगा वो अलग बनेगा, अगर हम रिस्क न्यूट्रल है तो मेरा जो ग्राफ बनेगा वो अलग बनेगा।
ठीक है, तो ये तीनों केसेस हैं। अब हम लोग को ये लोग एक utility function दे देगा, तो मेरे को बोलेगा मेरे पास कुछ करंट wealth लेवल है, तो मेरा जो करंट wealth लेवल है उसमें हम उसको हम वो utility function में डाल देंगे। For example L and W, W is the wealth level. हम बोलते हैं आज मेरे पास एक करोड़ रुपया है, ठीक है, तो ये एक करोड़ को इसमें डालेंगे तो एक करोड़ से मेरे को जो सेटिस्फैक्शन डिराइव हो रहा है, एक करोड़ का wealth से मेरे को जो सेटिस्फैक्शन डिराइव हो रहा है वो ये utility function में कैप्चर्ड है, यूडब्ल्यू। घुस रहे हैं चैप्टर में, ठीक है, ध्यान देना। मैं बोल रहा हूं एक करोड़ का wealth से, एक करोड़ का wealth से जो मेरे को यूटिलिटी डिराइव हो रहा है वो मैंने इस फंक्शन में डाल के निकाल लिया। अब बोलता है कि धीरे धीरे करके मेरा wealth लेवल गिर गया, पचास लाख हो गया, या फिर बोलेगा मेरा wealth लेवल बढ़ गया, डेढ़ करोड़ हो गया। तो हम लोग निकाल सकते हैं दोबारा से कि मेरे को कितना यूटिलिटी आ रहा है। अब ये लोग बात करेगा कि आपने एक रिस्की बेट लिया। रिस्की बेट क्या लिया कि भाई एक करोड़ है, होगा तो वन पॉइंट टू करोड़ या फिर ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव करोड़, ठीक है। तो हम वन पॉइंट टू करोड़ भी डाल सकते हैं, हम ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव करोड़ भी डाल सकते हैं। तो दोनों ही गैम्बल, गैम्बल लेने के बाद में दोनों का ही मैं wealth का यूटिलिटी निकाल सकता हूं। बोलेगा इसका प्रोबेबिलिटी है चालीस परसेंट, इसका प्रोबेबिलिटी है साठ परसेंट। एक्सपेक्टेशन कैसे निकालता है? Expectation of X is equal to summation of X into probability, है कि नहीं? हाँ कि ना? सो मैं क्या बोलूंगा, जो मेरा यूटिलिटी है, utility into probability, utility into probability, तो मेरा क्या आ जाएगा? Expectation of utility. EU, EU, EU कैसे निकालेंगे? Utility into probability, utility into probability, तो मेरा ईयू आ जाएगा। अब हम देखेंगे कि मेरा अभी का wealth में जो यूटिलिटी है और गैम्बल लेने के बाद में मेरा जो ईयू होगा, दोनों में कौन ज्यादा है। अगर मेरा ईयू ज्यादा है तो हम क्या बोलेंगे? ले लो, कर लो, कर लो, ये वाला गैम्बल कर लो, ठीक है ना। और अगर मेरा करंट में यूटिलिटी ज्यादा होगा तो हम क्या बोलेंगे? मत करो, मत करो, मेरा रिस्क कैरेक्टरिस्टिक को ये सूट नहीं कर रहा है, मेरा रिस्क कैरेक्टरिस्टिक को ये गैम्बल सूट नहीं कर रहा है। तो अगर हम नहीं करेंगे तो क्या और कोई नहीं करेगा? गलत, कोई ना कोई तो कर ही रहा है। तुम फटका नहीं करेगा ऑप्शन स्टॉक में तो कोई तो करेगा, ठीक है, कोई तो करेगा। तो रिस्क कैरेक्टरिस्टिक पूरा पूरा फ्लो चार्ट समझो। रिस्क कैरेक्टरिस्टिक के हिसाब से यूटिलिटी आ रहा है।
यूटिलिटी का फंक्शन आ रहा है, उसमें तुम अपना wealth लेवल डाल रहे हैं, पहले डाला करंट, फिर तुम देखेगा गैम्बल के बाद मेरा क्या क्या wealth लेवल हो रहा है, उससे जो यूटिलिटी आ रहा है, उससे जो यूटिलिटी आ रहा है, फिर तुम निकालेगा expected utility after the gamble. तुम बिफोर आफ्टर को कंपेयर करेगा, बिफोर आफ्टर को कंपेयर करेगा और देखेगा कि भाई मेरे को सेटिस्फेक्शन पहले से ज्यादा मिल रहा है ना कम, अगर कम नहीं करेंगे और अगर ज्यादा तो कर लेंगे। यही है इस चैप्टर में और कुछ भी नहीं। मतलब इतना फुद्दू सा चैप्टर बनाया है ना, मतलब सच बता रहे हैं, पूरा सारा एग्जाम्पल मैंने तुमको दे दिया। मेन पॉइंट इसमें है रिस्क एवर्जन। ये जो बच्चा वर्ड समझ गया मतलब उसका पूरा चैप्टर खत्म है। लोग बोलते हैं चैप्टर का नाम है utility theory, बट गलत, रिस्क एवर्जन समझना पड़ेगा। बहुत नॉर्मल सा चीज है, बहुत नॉर्मल सा चीज है। कम फट्टू ज्यादा फट्टू हमेशा दिमाग में रखना। नॉर्मल केस में सब लोग ऑनलाइन वाले बच्चे रिप्लाई करेंगे, ठीक है, कमेंट बॉक्स में। नॉर्मल केस में समझा, नॉर्मल केस में मैं बता रहा हूं, मैंने, मेरे को नौ साल हो गया, मैं दो हज़ार पंद्रह में पढ़ाना चालू किया था, मैं पढ़ भी रहा था, मैं पढ़ा भी रहा था, ठीक है। तो दो हज़ार पंद्रह आज दो हज़ार तेईस, मतलब समझ रहा है, आठ साल पूरा नहीं, छह वहां और तीन, मतलब पूरा नौ साल कंप्लीट होने जा रहा है। पढ़ाते हुए बारह साल हो गया, क्लास टेन नाइन से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो अब जैसे मैं ये बोलता हूं कि मेरा पहले एनुअल इनकम था पांच हजार, बारह साल पहले, आज है पचास लाख, ठीक है। तो नॉर्मल केसेस में क्या होगा, मेरा रिस्क टेकिंग एबिलिटी बढ़ना चाहिए, है कि नहीं? रिस्क पहले यहां पर बहुत ज्यादा एक्सट्रीमली रिस्क एवर्स, ठीक है ना। अब जब मेरा wealth लेवल बढ़ रहा है तो नॉर्मल केसेस में क्या होना चाहिए, risk aversion should go down. ये नॉर्मल केसेस में होता है। बट एक और कैटेगरी भी होता है कि भाई जैसे जैसे पैसा बढ़ा इंसान और कंजड़ा हो गया, बोला नहीं यार, बेसिकली वो लोग का माइंडसेट क्या रहता है कि नहीं यार अगर कुछ हो गया तो they become more risk averse, अगर कुछ हो गया तो, अगर कुछ हो गया तो। So all these risk characteristics are depicted in the utility function. कोई भी, जैसे मैंने पापा का और हम लोग का एग्जांपल लिया, कोई भी पेरिल है, अब जैसे मान लो मेरा और भैया का झगड़ा होता है, my big brother Ankit sir जो सीबी वन लेते हैं, मैंने, he is a risk taking person but I am kind of risk averse. So भैया का डिसीजन रहता है कि भाई हम लोग को सेंटर लेना है, बट मैं बोलता हूँ थोड़ा सा हम लोग फंड्स अक्यूमुलेट कर लेते हैं, फिर then we will buy it, बहुत ज्यादा loan, but he is ready to take the leverage. So he is, इसका उन भैया का जो यूटिलिटी का जो फंक्शन होगा वो अलग होगा, मेरा अलग होगा, ठीक है ना। So basically the point is risk characteristic के ऊपर में utility function बनता है, और कोई भी गैम्बल करने से पहले तुमको ये देखना है। अब जैसे मैंने बोला कि कोई भी एक जैसे मान लो मेरा भैया का एक वो हो गया था, तो उसमें basically he was of the opinion कि हमने जो प्रॉपर्टी लिया है उसका हमको इंश्योरेंस का दरकार नहीं है, बेसिकली आग लग गया, भूकंप आ गया, पानी बाढ़ कुछ भी, ये सब सबसे चोरी वोरी हो गया, कुछ टूट टाट गया, तो सबका एक प्रॉपर्टी इंश्योरेंस निकलता है, ठीक है। तो प्रॉपर्टी का वैल्यू था ढाई करोड़, इंश्योरेंस का वैल्यू था ढाई लाख, वन परसेंट रफली, ठीक है। तो भैया बोले नहीं, लोन के लिए मैंने ये इंश्योरेंस अप्लाई किया है, ठीक है ना। लोन वाला बोला कि जब तक आप इंश्योरेंस नहीं लेंगे हम लोग से, तब तक हम लोग आपका लोन पास नहीं करेंगे। तो लोन लेने के लिए हम लोग को लेना पड़ा, उसमें एक फ्री लुकअप पीरियड था, हमने जाके बोला भैया हमको ये नहीं चाहिए। Now my property is exposed to all the kinds of peril, all the kinds of perils, but I am ready to accept those perils. I am ready to accept those risks. I am ready to, insurance तो हर चीज का होता है ना, जिसका जैसा रिस्क एवर्जन, जिसका जैसा रिस्क एवर्जन। आज बहुत लोग सोचते हैं हम लोग को कोई टाइप का मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम नहीं चाहिए, मैं अपने खानदान में पूरा फैमिली का अगर मैं इंश्योरेंस प्रीमियम लूंगा तो मेरे को साल का डेढ़ लाख रुपए प्रीमियम देना पड़ेगा, मैं वही पैसा म्यूचुअल फंड में डालूंगा, कोई हर साल तो बीमार होगा नहीं। तो ही इज रेडी टू, उनका रिस्क टेकिंग एबिलिटी हाई है, बाकी लोग का नहीं है। तो ये जो प्रीमियम जो डिसाइड करते हैं, ये कैसे डिसाइड होता है? ये डिसाइड होता है कि भाई, पर ये जैसे मान लो एक रेंज आता है कि भाई दस हजार से पंद्रह हजार तक का प्रीमियम हम लोग ले सकते हैं, ठीक है ना। पंद्रह हजार में सिर्फ वही लोग लेगा जो लोग बहुत ज्यादा फट्टू है, दस हजार में सब ले लेगा जो लोग ज्यादा फट्टू कम फट्टू सब लोग ले लेगा ना, समझा? अब प्राइसिंग समझ में आ रहा है? तो प्राइसिंग में जो मार्केट सर्वे डेटा ये सब क्या होता है, बेसिकली समझता है कि कौन कित डर का बिजनेस। आज जैसे तुम लोग सब कोचिंग में बैठे हो, ऐसा तो नहीं कि कोचिंग लेगा तो ही पास होगा, मेरे से भी लेके बहुत लोग फेल होते ही हैं। क्यों बैठा है? डर है मन में, रिस्क एवर्स अपना पढ़ाई को लेके। तो तुम लोग जो कोचिंग का फीस पे किया, that is what risk premium, और हम वही रिस्क प्रीमियम खा रहे हैं। सेलर इज द विनर, नहीं समझा? सेलर इज द, हम विनर है भाई। सेलर आज जैसे ऐसा तो नहीं कि तुम लोग कोचिंग नहीं लेगा तो पास नहीं होगा, बहुत सारा बच्चा लोग सेल्फ स्टडी में पढ़ के पास हो ही रहे। आज हजार बच्चा में बस कितना पढ़ता होगा, पचास साठ, बाकी सब लोग सेल्फ में ही पढ़ रहे हैं। तुम लोग यहाँ क्यों बैठे हैं? बैठा इसीलिए है कि तुम लोग को लगता है नहीं यार हमने कोचिंग का जो फीस, दैट इज इंश्योरेंस। आप कभी भी कुछ लेगा ना तो ये माइंडसेट रखना कि भाई हम ये ले रहे हैं मतलब मेरा रिस्क एवर्जन है, समझा? तो वो चीज है। आज हम लोग जो अपना प्राइसिंग रखे हैं, आज भी हम लोग जो दे रहे हैं कि भाई आप लोग जैसे मान लो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का प्राइसिंग है, ठीक है, तो हम लोग ये रखे कि नहीं भाई अब अगर मान लो कोई बोलता है यार ठीक है अगर हमको पंद्रह हजार में मिलेगा ना तो हम ले लेंगे, वरना मेरे पास इतना नहीं है। तो बेसिकली ज्यादा फट्टू वाला लोग तो इसमें भी लेगा, इसमें भी लेगा, इसमें भी लेगा, समझा? चलो यहां तक सबको बैकग्राउंड क्लियर है, यस और नो? अब बस खाली मैं कुछ पढ़ाऊंगा नहीं, खाली सम्स मार्क कराते चलूंगा, मैंने सम्स देते जाऊंगा, तुम लोग को सॉल्व करते रहना है, ठीक है। तो चैप्टर नंबर टू में आ जाओ, सारा सम्स वम्स मैं लिखवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना।
सब लोग अपना मैट लेके बैठना, मैट नहीं लाया देख, देखते देखते एक काम कर, वंशिका से एक मैट लिया फटाफट, बोल CM2 का फर्स्ट वाला मैट दीजिए। यहीं पर होगा ध्रुव, इसी में होगा, देख ये यहाँ पर है, ये ले ले, ये ले ले, हाँ ठीक है। आइए सब लोग पेज नंबर थ्री में आइए, आइए सब लोग पेज नंबर थ्री में आइए। पेज नंबर थ्री में chapter two, page number three, chapter two question read कर रहे हैं। Each year Mister A is offered the opportunity to invest one thousand in a risk fund, ठीक है ना। If successful at the end of the year he will be given back two thousand, if unsuccessful five hundred. दोनों का प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट है, पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव। तो पहले तो एक्सपेक्टेड आउटकम निकाल लो, दो हजार इंटू पॉइंट फाइव। अरे फटाफट अब, अब तो दिमाग चलाना चालू करो। Five hundred, five hundred into point five कितना आ रहा है? बारह सौ पचास, बारह सौ पचास, हजार लगाया, एक्सपेक्टेड कितना है बारह सौ पचास, तो एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना हो गया पच्चीस परसेंट। एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना हो गया पच्चीस परसेंट, देख लो वही किया, ठीक है ना। क्लियर है सबको? यस नो लिखते चलना, चैट बॉक्स खुला हुआ है मेरे यहाँ पर, यस नो लिखते चलना, ठीक है। बैकग्राउंड पूरा दे दिया है, आधा घंटा है, जा दिया पूरा, ठीक है। ऑल क्लियर यहाँ तक? कोई भी प्रॉब्लम? यस नो सब लोग लिखो। साक्षी, अंश, अन्वया, नलिन, अनुष्का, हर्ष, हर्ष, प्रथम, नीश, ठीक है ना। चलो ओके, अब नेक्स्ट आ जाओ utility function, ठीक है ना। तो जैसे ये लोग यहाँ पर दिया है हम लोग को, जैसे लोग यहाँ पर हम लोग को दिया है, ठीक है, तो U W is equal to L N W, U W is equal to L N W, ठीक है। सो नेक्स्ट पेज में आना, पेज नंबर फोर में एग्जाम्पल, सब थ्योरी वोरी सब पूरा पढ़ा दिए, ठीक है। Example, derive an expression for the expectation of investor X's next period wealth. एक साल बाद क्या होगा? If he invest proportion A of his wealth W, मतलब मान लो wealth लेवल है W, इसको सौ, दो सौ, पांच सौ मान लो, सिंपल सा हिसाब है, सौ, दो सौ, पांच सौ मान लो, इसका एक परसेंटेज है thirty percent, forty percent, fifty percent, कुछ भी हो सकता है ना। आज मेरा पूरा पैसा थोड़ी हम स्टॉक मार्केट में डाल के रखें, property, investment, gold, bond, jewellery सब में डाल के रखें, डाइवर्सिफाइड एकदम, तो proportion A of his current wealth in equity, अब इक्विटी में बोल दिया है प्लस आठ परसेंट माइनस चार परसेंट, प्रोबेबिलिटी कितना कितना दिया है, माइनस फोर का दे दिया है वन बाई फोर और इसका दे दिया है three by four, and the rest in a non interest bearing account, ठीक है। बात ध्यान सुनना, सॉल्यूशन छोड़ दीजिए, बात चीज को समझो, अंदर से फील लो, फील गुड फैक्टर आएगा तभी सम बनेगा, ठीक है। तो अब जैसे यहाँ पर चीज समझना, ये पर हम लोग को केस दे दिया है। अब जैसे समझो हम बोलते हैं डब्ल्यू वेल्थ लेवल हो गया, उस पे ए परसेंटेज मारे, उस पे ए परसेंटेज मारे, तो या तो इसमें फैक्टर क्या बनेगा, माइनस फोर परसेंट था ना, हाँ, या तो जीरो पॉइंट नाइन सिक्स मेरा फैक्टर बनेगा, या मेरा क्या बनेगा डब्ल्यू ए वन पॉइंट जीरो एट। चीज समझो, अब इसका होने का प्रोबेबिलिटी क्या है वन बाई फोर, इसका होने का प्रोबेबिलिटी क्या है थ्री बाई फोर, और एक क्या है वन माइनस ए जो मेरा परसेंटेज है वो डब्ल्यू में वो एज इट इज रहेगा, non interest bearing, non interest bearing, ठीक है ना। अब चीज समझना, या तो एक पीरियड के बाद में, एक पीरियड के बाद हम लोग क्या बोला यहाँ पर, क्या बोला यहाँ पर बताना, क्वेश्चन में क्या बोला है, expression for the expectation of next period, मतलब ठीक है। तो चीज समझना, या तो मेरा आ, अच्छा अब एक चीज समझना, इसमें हम लोग क्या बोल सकते हैं, या तो मेरा एक पीरियड के बाद में, अच्छा ये हो गया ना, अब इसको दोबारा से देखो एक बार, दोबारा से देखो, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, ए डब्ल्यू हम लोग लगाए स्टॉक मार्केट में, इसका फैक्टर क्या बनेगा, वन पॉइंट जीरो एट है ना, प्लस प्लस एट परसेंट है, प्लस वन माइनस ए जो है वो डब्ल्यू, ये पूरा होगा, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है, ये वेल्थ लेवल होगा, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है, जल्दी बताओ। हाँ, three by four plus A W into zero point nine six plus one minus A into W, ठीक है ना, ये वाला होगा, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है, इसको सिंप्लीफाई कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। मैंने वेल्थ चीज समझा, ए इधर देखो, पहले इसके पहले वाला क्वेश्चन में हम लोग क्या निकाले, रिटर्न निकाले, एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना आएगा, चीज समझना, डिफरेंस है। एक हो गया वेल्थ का एक्सपेक्टेशन, तो अभी हम लोग क्या निकाले हैं, अभी हम लोग क्या निकाले, वेल्थ का एक्सपेक्टेशन, हाँ कि ना, अभी हम लोग निकाले हैं वेल्थ का एक्सपेक्टेशन। इसके आगे वाला क्वेश्चन हम लोग करेंगे वेल्थ से जो यूटिलिटी आ रहा है उसका एक्सपेक्टेशन, ठीक है ना, कॉपी कर लो इसको, यस यस लिखते चलना, यस यस लिखते चलना। अरे तो एक ही तो बात हो गया भाई, घोंचू इन दोनों को सिंप्लीफाई करेगा तो वन माइनस ए डब्ल्यू अगर करेंगे तो three by four plus one by four one ही तो आ रहा है।
कंटेंट ब्राउजर में पहला वाला जो लाइव क्लास है वो डल जाएगा, ठीक है। कल कोई क्लास नहीं है, नेक्स्ट क्लास तुम लोग का थर्सडे को सुबह साढ़े सात बजे है, ठीक है। क्लास में अगर लेट आया, आज घुसने दे रहे हैं, कल से घुसने नहीं देंगे, ठीक है। ठीक है, पेज नंबर फाइव में ये लिख लिया ना, ठीक है। इसको अभी सिंप्लीफाई मत करो, सुनो, इसको भी सिंप्लीफाई मत करो, सुनो, समझने के लिए रखो। मैथ में बहुत बार बहुत चीज कंफ्यूज करने के लिए देता है। इधर देखो, मेरे तरफ देखो, ये जो है ना, मतलब हम सच बता रहे हैं, देखो अब हम लोग को नेक्स्ट पेज नंबर फाइव में बोल दिया है कि U W is equal to L N W, समझा? ये क्या है, ये क्या है, लिख लो, इन्वेस्टर का, इन्वेस्टर का utility function of wealth, investor का utility function of wealth. अगला वाला मैंने आज हम लोग उसको चालू कर रहे हैं ना, अगला क्लास खत्म होगा, चैप्टर ट्वेल्व टू फोर्टीन का पहला तीन चार क्लास करके आना, जो ऑप्शन से जो समझाएंगे ना, मतलब मजा आ जाएगा एकदम पूरा। ऑप्शन बाइंग और ऑप्शन सेलिंग जीवन भर नहीं भूलेगा, और जिसको बोल देगा ना वो तुमको जीवन भर नहीं भूलेगा, ठीक है। इन्वेस्टर का utility function of wealth, तो wealth लेवल तुम लोग निकाल ही चुके हैं, इधर देखो मेरी तरफ, wealth लेवल निकाल चुके हैं। तो पहला wealth लेवल क्या है ये, पहला wealth लेवल क्या है ये, इसको हम लोग नाम दे रहे हैं डब्ल्यू वन। दूसरा wealth लेवल क्या है ये, इसको हम लोग नाम दे रहे हैं डब्ल्यू टू। मैं बोलता हूं, मैं बोलता हूं डब्ल्यू वन से जो यूटिलिटी आ रहा है, मेरा वर्ड ध्यान देना, डब्ल्यू वन से जो यूटिलिटी आ रहा है इनटू उसका होने का प्रोबेबिलिटी कितना बोला था तुम लोग ने, प्लस डब्ल्यू टू से जो यूटिलिटी आ रहा है इनटू उसका होने का probability is equal to expected utility. बोलो यस और नो, कॉपी कर लो। पेज फाइव में एक एग्जांपल है, अब वो सेल्फ ट्राई करना है, फाइव मिनट्स का टाइम दे रहा हूं, ठीक है, चालू करिए।